नमस्कार व्यूअर्स, Sasumaa Ne Meri Kadar Na Jani शो में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब यहां पर बबली देवी सपनों में खो जाती है। सोच रही होती है अगर यहाँ पर पूरा सच पल्लवी के सामने आ गया तो फिर वो नहीं बल्कि मुझे ही नौकरानी बनाकर इस घर की रखेगी, सारा काम मुझसे करवाएगी। वो सपने लेने लग जाती है और सपनों में जैसे घर का वो सारा काम कर रही है और पल्लवी उसके ऊपर ऑर्डर चला रही है। पल्लवी घर की महारानी बन चुकी है और जैसे ही झिलमिल उसे छूती है तो एकदम वो सपने से बाहर आ जाती है। सोच रही होती है कि नहीं नहीं, मैं इस सपने को पूरा नहीं होने दे सकती हूँ, ये सपना कभी भी सच नहीं होना चाहिए। तो दूसरी तरफ अब अर्णव घर वापस आ चुका होता है, उसे पता चल चुका होता है कि बबली देवी ने गिरने का ड्रामा किया था, उसे चोट नहीं लगी थी। तो यहाँ पर अब अर्नव एक चाल चलता है जहाँ पर काफ़ी सारे नोट उसके ऊपर उड़ाने लग जाते हैं और बबली देवी उन पैसों को इकट्ठा करने लग जाती है, अपनी झोली में इकट्ठा कर रही होती है। तभी यहाँ पर वो सही सलामत स्टिक को छोड़कर अपने पैरों पर खड़ी हो जाती है, दौड़ भाग भी रही होती है। तो यहाँ पर अब अर्नव जैसे ही देखता है बबली देवी की तरफ तो बबली देवी एकदम से जानबूझकर गिर जाती है। तो अर्नव बोल देता है कि बस कीजिए माँ, आपका सच सबके सामने आ चुका है, आपको कोई चोट नहीं लगी, आपने ड्रामा किया था। तो अब यहाँ पर अर्नव लेगा सबसे बड़ा फैसला, क्या पल्लवी रोकेगी अर्नव को कोई गलत कदम उठाने से?